नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। देखिए, जम्मू एंड कश्मीर में 5.9 मिलियन Tonnes का लिथियम डिपॉजिट्स को डिस्कवर किया है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने। आज की डेट में लिथियम डिपॉजिट्स की डिस्कवरी कितना इंपॉर्टेंट है ये आप शायद जानते होंगे। देखिए, पूरी दुनिया एनर्जी ट्रांजिशन में लगे है दोस्तों। फॉसिल फ्यूल सोर्सेस से हमें रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस की ओर जाना है। जब आप रिन्यूएबल एनर्जी से इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करोगे, वो इलेक्ट्रिसिटी को स्टोर करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपको round the clock electricity available नहीं होगा। तो वो इलेक्ट्रिसिटी को आप स्टोर कहाँ करोगे? ऑब्वियस सी बात है, बैटरी में करोगे। और वो बैटरी आप किससे बनाओगे? लिथियम से बनाओगे। प्रेजेंट स्टेटस क्या है ना दोस्तों, इंडिया के पास रिन्यूएबल एनर्जी पोटेंशियल बहुत है, चाहे वो पानी हो, हवा हो या फिर धूप। पर रिन्यूएबल एनर्जी से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के बाद उसे स्टोर करने के लिए जो बैटरी चाहिए ना, वो बनाने के लिए जो लिथियम चाहिए वो हमारे पास नहीं है। तो वो लिथियम हम बाहर से इंपोर्ट करते हैं from countries like Bolivia, Chile, Australia, China etcetera, क्योंकि आज की डेट में सबसे ज्यादा लिथियम डिपॉजिट्स इन सारे कंट्रीज में हैं। तो अब इंडिया में अगर लिथियम डिपॉजिट्स है तो हम उन लिथियम डिपॉजिट्स को एक्सप्लोर करके, उसे रिफाइन करके उसे हम लिथियम आयन बैटरीज बना सकते हैं। तो कंप्लीट सेल्फ रिलायंट बन जाएंगे हम रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर में। तो अब ये जो लिथियम डिपॉजिट्स का डिस्कवरी हुआ है, this is from Salal Haimana area of Reasi district of Jammu and Kashmir and total estimates है 5.9 मिलियन Tonnes का। अब आपको एक इंपॉर्टेंट पॉइंट समझना है दोस्तों, ये जो लिथियम डिपॉजिट्स का डिस्कवरी हुआ है, this is actually lithium inferred resources, या फिर आप बोल सकते हैं जी थ्री एक्सप्लोरेशन हुआ है। अब आप पूछोगे जी थ्री एक्सप्लोरेशन मतलब क्या है? देखिए, यूनाइटेड नेशंस का एक फ्रेमवर्क है, उन्होंने मिनरल रिसोर्सेस का एक्सप्लोरेशन को कैटेगराइज किया है like G one, G two, G three, G four. Basically कोई भी मिनरल डिपॉजिट का एक्सप्लोरेशन चार स्टेजेस में होते हैं। यही तरीका जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया भी फॉलो करते हैं। वो फोर स्टेजेस है G four, G three, G two and G one. G four का मतलब है रिकनेसेंस सर्वे, बेसिकली एरिया को लोकेट करने का एक प्रोसेस है। जी थ्री में प्रिलिमिनरी एक्सप्लोरेशन होता है, जैसे कि अभी जम्मू एंड कश्मीर में लिथियम डिपॉजिट्स का प्रिलिमिनरी एक्सप्लोरेशन हुआ है। तो आपको समझना है दोस्तों, this is actually preliminary exploration. इसके बाद जनरल एक्सप्लोरेशन होगा एंड then detailed exploration होगा, that is G one. For example देखिए दोस्तों, ये जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का 2016-17 से लेके 2021-22 तक का सर्वे डेटा है। इसमें आपको दिख रहा है दोस्तों, इन्होंने स्टेज क्लासिफिकेशन दिया हुआ है एक एक मिनरल एक्सप्लोरेशन को, जैसे कि G four, G three, G two etcetera. तो देखिए 2016-17 में कर्नाटका का यादगिर एंड रायचूर रीजन में मिनरल एक्सप्लोरेशन हुआ था, तो टिन, टंगस्टन एंड लिथियम के लिए हुआ था। और देखिए इसे जी फोर स्टेज में दिया हुआ है, बेसिकली लोकेट किया है और कुछ हुआ नहीं है, ठीक है। फिर अगर आप नीचे आओगे, राजस्थान का सिरोही रीजन में जी थ्री दिख रहा है, इधर भी लिथियम एंड रेयर मेटल्स का एक्सप्लोरेशन हुआ है, तो ये जी थ्री स्टेज में बेसिकली प्रिलिमिनरी एक्सप्लोरेशन चल रहा है, ठीक है। फिर अगर आप देखोगे राजस्थान का नागौर रीजन में रेवात हिल में टंगस्टन एंड लिथियम का जी टू स्टेज में पहुंच गया है, मतलब जनरल एक्सप्लोरेशन तक पहुंच गया। तो ये बेसिकली स्टेजेस होते हैं दोस्तों मिनरल डिपॉजिट्स का एक्सप्लोरेशन का। तो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने बोला है केवल लिथियम नहीं और 15 मिनरल्स का भी प्रिलिमिनरी एक्सप्लोरेशन हुआ है 11 स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज में से। इन्होंने 2018-19 से एक्चुअली ये एक्सप्लोरेशन शुरू किया था। तो कौन-कौन से स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज है ये भी देख लेते हैं। जम्मू एंड कश्मीर, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, झारखंड, कर्नाटका, मध्य प्रदेश, ओडिशा, राजस्थान, तमिलनाडु एंड तेलंगाना। और कौन-कौन से मिनरल्स है दोस्तों लिथियम को छोड़ के? गोल्ड है, पोटैश है, मोलिब्डेनम है और भी अलग-अलग बेस मेटल्स है। Now global reserves of lithium भी चेक करते हैं, मतलब कौन-कौन से कंट्रीज में सबसे ज्यादा लिथियम डिपॉजिट्स है। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का geological survey mineral commodity summaries 2022 के हिसाब से दुनिया में टोटल 80 मिलियन टन्स का लिथियम रिसोर्सेस है। नाउ आजकल अगर आप देखोगे ना, लिथियम एंड बैटरीज एक रेवोल्यूशनरी चेंज लाया है। जैसे कि हर एक इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स में लिथियम एंड बैटरीज ही यूज होता है, चाहे वो आपका स्मार्टफोन हो, लैपटॉप्स हो, टैबलेट्स हो। मोस्ट इंपॉर्टेंटली आजकल जितने इलेक्ट्रिक व्हीकल्स मार्केट में आ रहा है वो सभी में कौन सा बैटरी यूज होता है? लिथियम एंड बैटरी यूज होता है। एक एस्टिमेट्स के हिसाब से इंडिया का annual lithium and battery market 116 gigawatt hour तक पहुंचने वाला है 2030 तक। Finally what is the government doing? देखिए लिथियम एंड बैटरी सेक्टर को प्रमोट करने के लिए, एनकरेज करने के लिए गवर्नमेंट की तरफ से क्या-क्या एक्शंस रहा है। देखिए आपको शायद पता होगा 2030 तक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने टारगेट रखा है कि 30% ऑफ न्यू व्हीकल रजिस्ट्रेशंस इलेक्ट्रिक होना चाहिए करके। देखिए ये जो फोसिल फ्यूल व्हीकल्स है ना, पेट्रोल डीजल वगैरह, उसे हमें एक ना एक दिन बंद करना ही पड़ेगा, क्योंकि उससे ग्रीन हाउस गैस एमिशंस होता है। फोसिल फ्यूल बर्निंग को हमें कंप्लीटली खत्म करना ही करना होगा, है कि नहीं? तो उसके लिए धीरे धीरे एक एक स्टेप करके हम ले रहा है। तो 2030 तक 30% ऑफ न्यू व्हीकल रजिस्ट्रेशन इलेक्ट्रिक होना चाहिए करके गवर्नमेंट ने टारगेट बना रखा है। तो इसके लिए क्या चाहिए होगा? लिथियम आयन बैटरीज चाहिए होगा। तो अगर ये लिथियम आयन बैटरीज या सेल्स हम लोकली मैन्युफैक्चर करेंगे तो सबसे अच्छा होगा ना। तो इसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या किया, सबसे पहले लिथियम आयन सेल्स का जो इंपोर्ट ड्यूटी है ना उसे डबल किया। तो अभी के हिसाब से अगर कोई भी कंपनी को लिथियम आयन सेल इंपोर्ट करना है बाहर से तो 10% इंपोर्ट ड्यूटी देना पड़ेगा। इंपोर्ट ड्यूटी ज्यादा होगा तो ऑब्वियस सी बात है दोस्तों, लोग कम इंपोर्ट करेंगे बाहर से। At the same time government ने एक प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम भी अनाउंस किया local manufacturing of lithium ion cells को प्रमोट करने के लिए। प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम क्या है, हमने काफी बार डिस्कस किया है। बेसिकली प्रोडक्शन के साथ साथ गवर्नमेंट इंसेंटिव प्रोवाइड करेंगे मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज को। जितना ज्यादा आप प्रोड्यूस करोगे उतना ज्यादा आपको गवर्नमेंट से इंसेंटिव मिल जाएगा, ठीक है। और इसी स्कीम के अंडर गवर्नमेंट फाइनेंशियल अलोकेशंस भी किया है for advanced chemistry cell batteries under the National Programme for Advanced Chemistry Cell, that is NPACC. अब आप पूछोगे ये एडवांस्ड केमिस्ट्री सेल बैटरीज क्या होता है? कुछ नहीं दोस्तों, बेसिकली ऐसे बैटरीज जो इलेक्ट्रिसिटी को आज केमिकल एनर्जी स्टोर कर सकता है एंड जब चाहिए हो उस केमिकल एनर्जी को वापस इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर सकता है। बेसिकली जो लिथियम आयन बैटरीज होता है ये वही है, वही प्रोसेस होता है ना लिथियम आयन बैटरी के अंदर भी। तो basically advanced chemistry cell batteries को प्रमोट करने के लिए गवर्नमेंट फाइनेंशियल एलोकेशंस किया है under the national programme for advanced chemistry cell. पर आपको एक पॉइंट समझना है दोस्तों, अगर लिथियम आयन सेल्स इंडिया में लोकली मैन्युफैक्चर करना है उसके लिए लिथियम चाहिए ना, तो अभी तक ये लिथियम जो है हम बाहर से इंपोर्ट कर रहा है। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बोला, Australia, China, Latin American country से हम लिथियम को इंपोर्ट करता है। वो रो लिथियम जब हमारे पास आता है उसे हम रिफाइन करते हैं। उसके लिए इंडिया में रिफाइनिंग फैक्ट्रीज है। जैसे कि आपने सुना होगा रीसेंटली गुजरात में एक लिथियम रिफाइनिंग फैक्ट्री का ओपनिंग हुआ था। वो फैक्ट्री का नाम मैं भूल गया, अगर आपको पता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। तो देखिए दोस्तों, सिंपल सी बात है, जैसे हम क्रूड ऑयल बाहर से इंपोर्ट करते हैं, इसके बाद हमारा जो ऑयल मार्केटिंग कंपनीज है, ठीक है, वो क्या करते हैं, उस क्रूड ऑयल को रिफाइन करते हैं, है कि नहीं। रिफाइन करने के बाद क्रूड ऑयल से हम पेट्रोल बनाते हैं, डीजल बनाते हैं, केरोसिन बनाते हैं, अलग-अलग कंपोनेंट्स रहता है। वो कंपोनेंट्स को हम एक्सपोर्ट भी करते हैं, वो अलग बात है। तो इसी तरह लिथियम आस रो लिथियम हमारे पास आता है, उसे हम रिफाइन करते हैं। तो ये जो लिथियम का इंपोर्ट्स अभी हो रहा है, ये अगर हम बंद करेंगे और हमारे पास जो डिपॉजिट्स है उसे यूज करेंगे, then it will be a revolutionary change for us. तो दोस्तों that's it. और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं बताना चाहता हूँ, वैसे मैंने पहले भी कई सारे वीडियोस में ये पॉइंट आपको बोला है कि देखिए आने वाले टाइम में ना जिनके पास लिथियम डिपॉजिट्स होगा उन्हीं का राज होने वाला है, क्योंकि लिथियम एक ऐसा चीज़ है जिसे एनर्जी क्रिएट हो रहा है। जैसे कि अभी के हिसाब से वेस्ट एशियन कंट्रीज पूरी दुनिया को डोमिनेट करता है, क्योंकि उनके पास क्या है, तेल है, है कि नहीं? तो तेल का इंपॉर्टेंस कम होने वाला है, क्योंकि तेल आप यूज करोगे उसे ग्रीन हाउस गैस एमिशंस होगा, जिसे ग्लोबल वार्मिंग होगा। तो that is not a sustainable thing to do. तो कितना साल लगेगा ये मुझे पता नहीं, हो सकता है पचास सौ साल लगे, पर फ्यूचर में जिनके पास लिथियम डिपॉजिट्स होगा ना, वो दुनिया को कंट्रोल करेंगे। जैसे कि अभी ओपेक कंट्रीज जो है पूरी दुनिया को नचाते हैं। सो I hope आपको वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.